नमस्कार साथियों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर अज इस वीडियो मैं चिनाब ब्रीज और बकल रिलो इस्टेशन का अपडेट देने वाला हूँ इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू को आपसा रिक्वेस्ट चैनल को लाइक करें सेयर करें सबस्कारब करें आप पता से 1739 मिटर हैं और इस कि जो लंबा है 1315 मिटर का है 1315 मिटर, लंबाा है यह जो ब्रीज है इस चिनाब येरीवर अब बना हुआ है जो कि जम्मों के रियाति जिस्टिक में इस्थित है इस ब्रीज का जो खासियत है वो यही है कि यह जो है दुनिया का सब से टोकलेश्ट ब्रीज है जो कि एफिल टावर से 35 मिटर उचा है और जो है लिवर्टी अप स्टैचू से भी उचा है यही ब्रीज की खासियत है इतनी उचाई पर इतने बड़े ब्रीज को बनाना अपने में एक बहुत बड़ा टास्क है इस वज़े से भी इस ब्रीज को जाना जाता है अब वीडियो में आपको दिख रहा होगा हम धिरे-धिरे जो है चिना ब्रीज से जो है आगे बकल रेलोर इस् का वीडियो में छिना ब्रीज नहीं एक बन कि रेडिया है और और भी उर्परेस्टन होने के लिए तयार है आस पास का जो नेचर है चिनाव ब्रिज का वो देखने बहुत ही खुबसूरत है यह आपका चिनाव रिवर है रिवर जो की चिनाव रिवर जो है हमारा बहुत ही इसकी लेंथ जो है 9,000 something किलोमीटर का है और यह जो है इंडिया और पाकिस्तान दोनों में पहेती है पर चिना पर ट्रेक वगरा ओल्डेडी लेड़ हो चुका है यह आपका जहां से एक ट्रेक से दूसरे पर हमारा जुट्रेन क्रास करता है यह पोर्षन है अब बोर्ड यह लो कलर का वह बग्कल रिलोई स्टेशन होते हुए चिना ब्रीज से होते हुए आगे बढ़ यह बग्कल रिलोई स्टेशन जो आपको दिक रहा है दो प्लेटफॉर्म इस पर हैं और यह बन के रिदम रेडी है और परस्मिं होने के तयार है यह बग्कल रिलोई स्टेशन हमने आपको दिका दिए यह प्लेटफॉर्म है आदे जो है आपको फ्लाई ओवर दिख रहा होगा जो एक प्लेटफॉर्म से दूसरी प्लेटफॉर्म के लिए बनाए गया है इस पर थोड़ा सा काम चल रहा है और काम क्या चला है इसे सेडि है बाकी बग्कल रिलोई स्टेशन यूज चिणा भी इत्तम phosphorus होने के तयार है बक कल रिलोई स्टेशन के आगे जो आपका ट्रसाइट हम भढ़ेगे कि जैसे ही बककल रिलोई स्टेशन होता है आगे इस सायड में आत्या बढ़ोग़ा तो अपरंत आपका 비難歌 नमसरी है झाल झाल